नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel wifi education hub पर। तो साथियों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल रहने वाली है, क्योंकि इस वीडियो को पूरा देखने के बाद में आपको जो इंडिया में भारत के प्रमुख दर्रे हैं वो हमेशा हमेशा के लिए याद हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक ज़रूर देखना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल है wifi education hub edu hub, उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसी के पास में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे पल पल के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स बता दूं कि हमारे भारत में पांच राज्य है, जैसे जम्मू कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और ये सिक्किम है और अरुणाचल प्रदेश। इनमें कुछ प्रमुख दर्रे हैं फ्रेंड्स। उनमें से फ्रेंड्स आपके हर एग्जाम में पूछे जाते हैं दर्रे, एक से दो क्वेश्चन हर एग्जाम में आते हैं और एक से दो नंबर के आते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको इन दर्रों की ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिसके माध्यम से आप आसानी से इन दर्रों को याद कर लोगे और आज के बाद कभी नहीं भूल पाओगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ही आसान ट्रिक लेके आया हूँ मैं आपके लिए और बहुत फनी भी ट्रिक है फ्रेंड्स, वो बहुत ही आसान तरीके से आपको याद हो जाएगी। स्टार्ट करते हैं फ्रेंड कि भारत के प्रमुख दर्रे, जिन्हें इंग्लिश में हम Mountain Pass बोलते हैं, उनको याद करने की ट्रिक। फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं कि दर्रा क्या होते हैं, जो Mountain Pass होते हैं वो क्या होते हैं। दो पहाड़ों के बीच का मार्ग जो किसी दो भाग को या फिर दो देशों को जोड़ने का काम करता है उसे दर्रा कहते हैं। फ्रेंड्स, के बीच का वो दर्रा जो एक तरफ दो भागों को जोड़ता है या फिर दो देशों को जोड़ता है, जैसे कि हमारे इंडिया को या फिर चाइना को जोड़ता है, इंडिया नेपाल को जोड़ता है। इस प्रकार से फ्रेंड्स दर्रे होते हैं बीच में जो दो देशों को जोड़ता है, फिर दो भागों को भी जोड़ सकता है। इस प्रकार के दर्रे होते हैं जिनके बीच में आने जाने का रास्ता होता है फ्रेंड्स। चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स, प्रमुख दर्रे कौन कौन से हैं। सबसे पहले बात करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार के दर्रे होते हैं जिसके बीच में आने जाने के लिए रास्ता होता है और एक देश से दूसरे देश के बीच में होता है या फिर दो भागों को जोड़ता है। सबसे पहला बात करते हैं हिमाचल प्रदेश के दर्रे। हिमाचल प्रदेश के दर्रे, हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला फ्रेंड्स। उन उस हिमाचल प्रदेश में कौन कौन से दर्रे हैं वो बात करते हैं। तो हिमाचल प्रदेश में दर्रे हैं, उनकी ट्रिक है फ्रेंड्स आपके सामने, बहुत ही अच्छी आसान ट्रिक है फ्रेंड्स कि हिमाचल का रोहतांग बड़ा शरारती है। कौन फ्रेंड्स? कि हिमाचल का रोहतांग, रोहतांग नाम का कोई लड़का है जो क्या बहुत ही बहुत ही ज़्यादा शरारती है। तो इस प्रकार से आप याद कर सकते हैं कि हिमाचल का रोहतांग है बहुत बड़ा शरारती है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि रोहतांग, रोहतांग से मिलकर के बनता है रोहतांग दर्रा जो हिमाचल प्रदेश में है। बड़ा से मिलकर के बनता है बड़ालाचा दर्रा और शरारती से मिलकर के बनता है शिपकिला दर्रा। शिपकिला दर्रा फ्रेंड्स जो सतलज नदी से निर्माण निर्माण स्टार्ट होता है इसका शिपकिला दर्रा से, दर्रा का। तो फ्रेंड्स बहुत ही आसान ट्रिक है और इसी के माध्यम से हिमाचल प्रदेश के जितने भी दर्रे फ्रेंड्स, प्रमुख दर्रे तीन है, वो आसानी से याद कर सकते हो। नेक्स्ट दर्रे देखते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार के दर्रे होते हैं। उत्तराखंड के दर्रे देखते हैं। उत्तराखंड के दर्रे की ट्रिक है फ्रेंड्स की हेमा मालिनी उतरी दर्रे में। कहाँ उतरी फ्रेंड्स? दर्रे में उतरी। जो दर्रे हम तो पढ़ ही रहे हैं फ्रेंड्स, वही दर्रे जिसमें कौन उतरी? हेमा मालिनी। वो हेमा मालिनी कौन है फ्रेंड्स? वो अभिनेत्री फ्रेंड्स, अभिनेत्री हेमा मालिनी वो कहाँ उतरी? दर्रे में उतरी। तो बहुत ही आसान ट्रिक है। चलिए हम देखते हैं कि इस वर्ड से, इन वर्ड्सों से कौन कौन से दर्रे मिलकर के बने होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं माँ। माँ से मिलकर के बना होता है माना दर्रा, ली से लिपुलेख दर्रा और नी से नीति दर्रा। तो ये तीन दर्रे प्रमुख है फ्रेंड्स जो बहुत ही आसानी से याद कर सकते हो आप कि हेमा मालिनी उत्तरी दर्रे में। दो से तीन बार आप फ्रेंड्स इसे रिवाइज करोगे बार बार में तो आसानी से याद हो जाएगी और आपका जो एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे दर्रे के तो वो कभी गलत नहीं होंगे फ्रेंड्स। आप क्वेश्चन सॉल्व करके देख लीजिए फ्रेंड्स कि ज़रूर आप बिल्कुल एकदम राइट कर दोगे क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार के दर्रे हैं कि अरुणाचल प्रदेश के दर्रे। तीसरे नंबर है फ्रेंड्स अरुणाचल प्रदेश के दर्रे। अरुणाचल प्रदेश की जो ट्रिक है फ्रेंड्स बहुत ही आसान ट्रिक और बहुत ही फनी ट्रिक है कि अरुण नाम के एक लड़का है, उसने क्या बो दिया? बीज बो दिया दर्रे में। ऐसे ऐसे अपन याद कर सकते हैं अरुण नाम का एक लड़का जो बहुत ही अच्छा है, बहुत ही नीति से नीति से काम करता है, धर्म से धर्म से संबंधित है फ्रेंड्स। तो अरुण ने बीज बो दिया दर्रे में। तो अरुण ने क्या बो दिया? बीज बो दिया किसमें? दर्रे में। तो फ्रेंड्स बहुत ही आसान ट्रिक, बो दिया। तो एक एक वर्ड देखते हैं कि बो, बो से मिलकर के बनता है बोमडिला दर्रा जो कहाँ स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में। दी से मिलकर के बनता है दिफू दर्रा, वो भी अरुणाचल प्रदेश में है। या से मिलकर के बनता है यांगयाप दर्रा। तो फ्रेंड्स ये तीन दर्रे हैं अरुणाचल प्रदेश में, बहुत ही प्रमुख दर्रे फ्रेंड्स। हर एग्जाम में बड़ी से बड़ी एग्जाम UPSC हुई, फिर आरपीएससी हुई, या फिर जितने भी पीसीएस एग्जाम है फ्रेंड्स जो स्टेट लेवल की होती है उनमें पहुंचा जाता है, रेलवे की है, एसएससी की है, हर एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक से दो क्वेश्चन। तो फोर्थ नंबर का देखते हैं फ्रेंड्स जम्मू और कश्मीर के दर्रे।
फ्रेंड्स, जम्मू और कश्मीर के दर्रे देखते हैं, उनकी ट्रिक है आपके सामने कि पीर का बाबू ने जोर लगाया। क्या लगाया फ्रेंड्स? बहुत ही जोर लगाया। कोई कोई काम करना होता है तो फ्रेंड्स उसमें जोर तो लगाना ही पड़ता है। तो बहुत ही आसानी है, आसान ट्रिक है कि पीर का बाबू कौन है? पीर का बाबू ने क्या लगाया? जोर लगाया। तो इससे बहुत ही आसान तरीके से जम्मू कश्मीर में पांच दर्रे हैं, उनको आसान तरीके से याद कर सकते हो। तो देखते हैं हम पीर, सबसे पहला वर्ड है फ्रेंड्स पीर। पीर से मिलकर के बनता है पीर पंजाल दर्रा। नेक्स्ट है का, पीर का बाबू ने क्या लगाया? जोर लगाया। तो का से मिलकर के बनता है काराकोरम दर्रा। फ्रेंड्स काराकोरम दर्रा भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है फ्रेंड्स। बा, बा से मिलकर के बनता है बनियाल दर्रा, जो जवाहर सुरंग के नाम से भी जाना जाता है। बू से बुर्जिल दर्रा और जोर से मिलकर के बनता है जोरजिला दर्रा। तो फ्रेंड्स पीर पंजाल दर्रा, काराकोरम दर्रा, बनियाल दर्रा, बुर्जिल दर्रा और जोरजिला दर्रा, बहुत ये पांच बहुत प्रमुख दर्रे हैं जो हर एग्जाम में पूछे जाते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट है फ्रेंड्स सिक्किम के दर्रे। तो सिक्किम के दर्रे की ट्रिक है आपके सामने कि नाथू का सिक्का जल गया। नाथू कोई आदमी है फ्रेंड्स, कोई पर्सन मान सकते हैं। तो नाथू का सिक्का, सिक्का मतलब जो रुपया होता है वो क्या अगर क्या हो गया? जल गया। नाथू का सिक्का जल गया। तो देखते हैं फ्रेंड्स इनके ट्रिक नाथू और जल से मिलकर के बना है। तो नाथू से मिला है नाथुला दर्रा और जल से मिलकर के बना होता है जेलेपला दर्रा। जेलेपला दर्रा फ्रेंड्स जो तिस्ता नदी से निर्माण होता है इसका, जेलेपला दर्रा का। तो फ्रेंड्स ये प्रमुख राज्य फ्रेंड्स पांच राज्य है, उनमें उनकी ट्रिक है। तो फ्रेंड्स एक बार फिर से हम रिवाइज कर लेते हैं इनको वापस। सबसे पहले फ्रेंड्स देखते हैं कि दो पहाड़ों के बीच का मार्ग जो किसी दो भाग या दो देश को जोड़ने का काम करता है उसे दर्रा कहते हैं। हिमाचल प्रदेश के दर्रे है, हिमाचल का रोहतांग बड़ा शरारती है। रोहतांग से रोहतांग दर्रा, बड़ा से बड़ा लाचा दर्रा, शरारती से सिपकिला दर्रा, सतलुज नदी से निर्माण होता है इसका। उत्तराखंड के दर्रे हेमा मालिनी उत्तरी दर्रे में, तो माँ से मान दर्रा, ली से लिपुलेख दर्रा, नी से नीति दर्रा। बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, एक दो बार फेरोगे आप, बार बार रिवाइज करोगे एक दो बार तो आसान तरीके से याद हो जाएंगे ट्रिक। अरुणाचल प्रदेश के दर्रे है, अरुण ने बीज बो दिया दर्रे में, तो बो से बोमडिला दर्रा, दी से दिफू दर्रा, या से यांग्याप दर्रा। नेक्स्ट है जम्मू और कश्मीर के दर्रे। पीर का बाबू ने जोर लगाया, किसने? पीर का जो बाबू है उसने जोर लगाया। पीर से पीर पंजाल दर्रा, का से काराकोरम दर्रा, बनियाल दर्रा, बुर्जिल दर्रा और जोरजिला दर्रा। बनियाल दर्रा फ्रेंड्स जवाहर सुरंग के नाम से जाता है और काराकोरम दर्रा भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। सिक्किम के दर्रा है नाथू का सिक्का जल गया, नाथू से नाथुला दर्रा, जल से जेलेपला दर्रा, तीस्ता नदी से निर्माण होता है। तो फ्रेंड्स आपको इस प्रकार की ट्रिक कैसी लगी फ्रेंड्स? अगर आपको बहुत ही अच्छी लगती है तो फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स कैसी लगी। और इसी प्रकार की ट्रिक अगर आपको चाहिए फ्रेंड्स तो आप कमेंट बॉक्स में बता देना कि किस टॉपिक पर आपको ट्रिक चाहिए।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक, शेयर और ज़रूर करना। सब्सक्राइब के पास में बेल आइकन है, उसे भी प्रेस कर लीजिए जिसके पल पल के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके फ्रेंड्स। तो thank you for watching friends.